नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और अभी बालक हैं, आपकी हथेली हमारे सामने विश्लेषण के लिए आई हुई है। और देखिएगा यहाँ पे आप उंगलियों को जरा ध्यान से देखिए क्या कह रही है। बहुत शानदार और परफेक्ट चीज़ें हमारी उंगलियाँ कहती हैं। यहाँ पे देखेंगे आप इस उंगली का झुकाव कहाँ है, इस उंगली की तरफ, और इसका झुकाव कहाँ है, इसकी तरफ, और इसका कहाँ है, इसकी तरफ। मानी सभी उंगलियों का जो झुकाव है आपकी बृहस्पति पे जो उंगली बन रही है, इंडेक्स की फिंगर हम जिसे कहते हैं, उसकी तरफ है। और ये शुरू से चीज़ें दिखाई देती है, आपने लिखा भी है। इसका मतलब है आपके विचारों में बहुत बड़ी स्वतंत्रता है और हमेशा रहेगी। अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा, सीधी सी बात है। गुरु पर्वत से सभी उंगलियाँ और सभी ग्रह प्रभावित हो रही है। अब गुरु क्या है, अपने हिसाब से चलता है। गुरु गुरु है भाई, उससे बड़ा कोई चीज नहीं है। तो आपकी हथेली में सभी ग्रह गुरु प्रभावित हैं, तो निश्चित तौर पे आपकी जो स्वतंत्र विचारधारा है हमेशा बनी रहेगी और अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा भी रहेगी और करेंगे भी आप, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है जिस क्षेत्र में आप पढ़ाई करना चाह रहे हैं, अगर उस क्षेत्र में आप पढ़ाई करेंगे तो बड़ी सफलता मिलेगी आपको। अगर दबाव में आके आप ऐसे क्षेत्र में पढ़ाई करेंगे जिसमें बहुत बड़ी सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, जीवन में मिलती है, वैसे में आप कर ही नहीं पाएँगे। तो ये सलाह दी जाती है कि जिसमें आपकी रुचि है, आपके पेरेंट्स उसको कम न समझे, क्योंकि यही चीज इनको जो है बहुत उच्च स्तर पे ले जाएगी। ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है, बहुत सुंदर चीज है। लेकिन एक चीज आपकी हथेली में थोड़ा सा अलग है, इस चीज से थोड़ा बचना है। एक तो हृदय की लकीर अगर आप देखेंगे बहुत सुंदर है, लेकिन धीरे धीरे मंगल की ओर आ रही है। उतावलापन आपके अंदर ज़्यादा रहेगा, उतावलापन आपके अंदर ज़्यादा रहेगा। और दूसरी बात है, आपका जो बृहस्पति है ना, ये धीरे धीरे कमज़ोर हो रहा है, यहाँ पे फूल रहा है।
ये जो फूल रहा है, ये व्यक्ति को भोजन प्रिय बनाएगा। हर समय कुछ ना कुछ खाते रहना, माने मार्केट वाली चीज़ें नहीं होती है, क्रैक्स है और पचासों प्रकार की चीज़ें हैं। घर का खाना पसंद ना आना और बाहर का कबाड़ भी जो है बहुत दिलचस्पी से के साथ खाना, इन चीज़ों में रुचि बढ़ सकती है। ठीक, दूसरी बात है, ये हल्का कमज़ोर स्थिति में आ रहा है बृहस्पति, ये शिक्षा का ग्रह है, तो पढ़ाई लिखाई की से मन भटकना और जैसे मोबाइल है, प्रकार की गेम की वीडियोज है, इसमें ज़्यादा जो है व्यक्ति का ध्यान जाना है, इसमें बड़ी रुचि के साथ देखना, इन चीज़ों की ओर ज़्यादा ध्यान जाएगा और ये चीज़ आपके नुकसान के लिए बहुत ज़रूरी है, नुकसान कराएंगे। तो क्या करना है, थोड़ा सा आपको जो है जितना कहा जाता है आपको उससे कम भी करेंगे, लेकिन करने की कोशिश करें, अपना समयबद्ध तरीके से काम करें कि आज इतना चैप्टर पढ़ने हैं तो पढ़ने हैं और मन से पढ़ने हैं, उनका अर्थ भी समझ में आना चाहिए। मन से पढ़ें, चाहे एक घंटा पढ़ें, लेकिन ज़रूर पढ़ें। पढ़ने की आदत डालें, लिखने की आदत डालें, समझने की आदत डालें। और बाहर की चीज़ों में जो सोशल मीडिया है या गेम वगैरह है, उनमें ध्यान थोड़ा कम लगाएं, खेलें लेकिन कम लगाएं। और जो बाहर की चीज़ें हैं उनको खाना थोड़ा कम करें, इससे गुरु जो है दूषित होता है और व्यक्ति कहीं ना कहीं संघर्ष झेलता है अपने जीवन में। तो उस तरफ से थोड़ा ध्यान रखें। और देखिएगा, गुरु को ठीक करने के लिए बच्चों को कोई उपाय नहीं दिया जाता है, कोई मंत्र जाप या तंत्र जाप या अंगूठी नहीं पहनाई जाती। सबसे अच्छा है गुरु को ठीक करना है और बहुत बड़ा आदमी बनना है, आपने बहुत बड़ा ऑफिसर बनना है, आपने आपके भाग्य में लिखा है, तो क्या करना है आपने, सुबह उठेंगे समय पे, अपना स्नान इत्यादि करेंगे और अपने माता और पिता के पैर जरूर छुएंगे प्रत्येक दिन और उनको दंडवत प्रणाम करेंगे, पैर छू के, मस्तक पैरों पे लगा के, और माँ बाप आपको आशीर्वाद देंगे तो आपका गुरु प्रबल होगा, अच्छे फल देगा। आपको बहुत ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। और कभी कभार अगर हो सकता, प्रत्येक दिन हो तो बहुत अच्छा, नहीं तो कभी कभार भी हो तो सुबह स्कूल जाने से पहले अपने मंदिर में दिया वगैरह तो मम्मी पापा जला देंगे, आपको हाथ जोड़ के तीन बार या ग्यारह बार गायत्री महामंत्र का मन से पाठ करना है, ओम भूर्भुवः स्वः, ठीक है ना। अगर ये करते हैं आपका गुरु मजबूत हो जाएगा, आपको अच्छी विद्या आएगी और बाद के लिए आप बहुत बड़े अफसर बनेंगे। कहीं ना कहीं आप टीचिंग लाइन में बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है ना। टीचिंग लाइन आपके लिए बहुत सुंदर हो सकती है या इससे संबंधित क्षेत्र में बड़ा नाम आप कमा सकते हैं, ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है।
दूसरी बात, अगर नहीं करेंगे तो ये वाला जो पोर्शन है ना, ये ये आपके जीवन में हावी हो जाएगा। और इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आपके जीवन में संघर्ष ज़्यादा रहेगा। जल्दबाजी और उतावलेपन से आप काम करेंगे तो धन हानि होगी। और व्यापार के क्षेत्र में जाएँगे, बिजनेस करेंगे तो बिजनेस हानि होगी और कहीं ना कहीं धन के मामले में संघर्ष रहेगा। तो ऐसा नहीं करना है, आपने सरल उपाय करना, अपने पढ़ाई पे ध्यान देना है, ठीक है ना। तो बहुत बड़ा आदमी आप बनेंगे, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये प्रथम रेखा धीरे धीरे अच्छी होती हुई दिखाई दे रही है। तो आपका जो स्वास्थ्य का मामला है, आरोग्य का मामला है, तंदुरुस्ती का मामला है, उसमें आप लकी रहेंगे। दूसरी लकीर देखें, ये भी बहुत अच्छी है। ये संपत्ति की रेखा है, धन की रेखा है और ये करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, जो धीरे धीरे प्रबल हो रही है। भाग्य आपका बहुत अच्छा है। धन और संपत्ति आप जब एक बार कमाने बैठेंगे और ज़्यादा दूर नहीं, 20 और 24 वर्षों के बीच में ही आपका जो करियर का मामला है, धन का मामला है, उसमें स्टेबिलिटी आएगी। और क्या होगा कि धन और संपत्ति का मामला अच्छा रहेगा। सुख की रेखा में थोड़ा अंतर है, बीच में आपको थोड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है, लेकिन उसके बाद आपको अपने स्वास्थ्य, अपने धन और ऐश्वर्य भोगने का शानदार लाभ प्राप्त होगा। ये स्पष्ट तरीके से दिख रहा है, जो बहुत अच्छा यहाँ पे दिख रहा है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत ज़्यादा रहेंगी, ईश्वर में वास्तव में बहुत अच्छा विश्वास बना रहेगा और जो क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, वो आपके व्यक्तित्व को नहीं छू पाएगा। कैसी भी जीवन में परिस्थिति आ जाए, लेकिन ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा। अपने आराध्य के प्रति, अपने अधिष्ठात्री देवी माँ के प्रति हमेशा श्रद्धा भावना बनी रहेगी। मिडिल फिंगर अगर देखें, बृहस्पति की तरफ देख रही है और लंबवत खड़ी है और एक सही अनुपात में खड़ी है। निश्चित तौर पे आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। साथ में देखें तो आध्यात्मिक क्षमता भी जबरदस्त रहेगी। स्वाभिमानी होंगे, विवेक बहुत अच्छा आगे निखर के आएगा और दूसरों की मदद करने वाले व्यक्ति भी रहेंगे। लेकिन बुद्धि और चातुर्य के मामले में बहुत अच्छे रहेंगे और भाग्य आपका हंड्रेड परसेंट साथ देगा, बहुत सुंदर स्थिति में बना रहेगा, ये दिखाई दे रहा है। भाग्यवान व्यक्ति हैं आप, लेकिन जब मेहनत करेंगे, पढ़ाई लिखाई में ध्यान देंगे, तब भाग्य आपका साथ देगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में बहुत ज़्यादा विस्तार हो जाए, फैलाव हो जाए, इस प्रकार की इच्छा आपकी बनी रहेगी।
यहाँ पे देखें दोनों उंगलियाँ बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी रहेगा और जीवन का मात्र लक्ष्य भी ज़्यादातर यही रहेगा, ये आपकी हथेली स्पष्ट बता रही है। लेकिन इनके बीच में गैप भी दिखाई दे रहा है। जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा जरूर पड़ेगा। तीसरी चीज देखिए, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में कमी भी रहेगी। तो स्कूलों में ज़्यादातर जो है, जब कोई क्रिएटिविटी मिलती है आपको, बोलने से संबंधित है, स्पीक स्पीकिंग जो पावर है उसको बढ़ाने से संबंधित कोई भी क्रिएटिविटी हो, आप भाग लेने की कोशिश करें, ठीक ना। और कहीं ना कहीं दोस्तों के बीच है, ऐसी संस्थाओं में जैसे जो है आजकल राष्ट्रीय स्वयंसेवक की शाखाएँ देखें आप, तो ऐसी जगहों पे आप कहीं ना कहीं जाएं, उनसे जुड़ें, तो आपकी स्पीकिंग पावर बढ़ेगी और उससे जो मैनेजमेंट की क्षमता है आपकी, जो आपका जो है कम्युनिकेशन स्किल्स है, उसमें वृद्धि होगी और जीवन में आप अच्छी चीज़ करेंगे, ये दिखाई दे रहा है। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। थोड़ा सा जीवन में उतावलापन से दूर रहे और इसके लिए कहीं ना कहीं योगा है, प्राणायाम है, ये चीज़ें करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आपकी मस्तिष्क रेखा बहुत सुंदर है, क्रिएटिव क्रिएटिविटी वाले व्यक्ति रहेंगे आप। अगर अच्छे पढ़ेंगे लिखेंगे तो विदेश यात्राएं भी करेंगे, लंबी और हवाई यात्राएं करेंगे। धीरे धीरे आपकी जीवन की रेखा भाग्य रेखा की ओर बढ़ रही है और भाग्य रेखा भी पुष्टता की ओर जा रही है। तो कुछ ही समय बाद, तीन चार चार पाँच सालों के बाद से हम देखें तो जीवन पूरी तरह से भाग्यवान हो जाएगा, भाग्य की ओर चले जाएगा और भगवान शिव की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर आ जाएगी। तो निश्चित तौर पे जो है ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे अगर हम देखें शुक्र के नीचे शुक्र के पर्वत को, ये बहुत सुंदर है। आपको अच्छे कपड़े, अच्छे सज धज के रहना, ब्रांडेड चीज़ें ज़्यादा लुभाएंगी और धीरे धीरे ऐसा व्यक्तित्व तो आएगा कि अपने को हमेशा मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर हमेशा ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ये चीज़ें ज़्यादा होंगी।
भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण बढ़ेगा। लग्जरी लाइफ, लग्जरी गाड़ियाँ, लग्जरी जो है अल्ट्रा लग्जरी जीवन शैली, ये आपको ज़्यादा लुभाएगा। और कहीं ना कहीं जीवन में ऐसी स्थिति आएगा, अगर अपने मन के अनुसार अगर काम करें और उसमें थोड़ा सा जो है आपका बंधन भी रहे, माँ बाप थोड़ा जो है आपकी देख रेख करे तो, और उनके अनुसार अगर आप चले थोड़ा सा, ऐसा नहीं पूरी तरह, थोड़ा सा, तो आपका जीवन जो है बहुत ग्लैमर रहेगा, चकाचौंध रहेंगे, नाम और यश कमाएंगे और आपको जो है जीवन में सुख बहुत अच्छा मिलेगा। आपका निम्न मंगल और आपका उच्च मंगल बहुत सुंदर है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव के रहेंगे और कहीं ना कहीं मंगल के कारण एक स्फूर्ति रहेगी आपके अंदर, एक एनर्जी बनी रहेगी और जीवन में कैसी भी परिस्थिति आई धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व रहेगा, ठीक है ना। और ये चीज़ आपको बहुत ऊंची स्थिति में ले जाएगा। लेकिन थोड़ा आपको बृहस्पति को ठीक करना है। किस प्रकार से करेंगे मैंने लिखा है। अब यहाँ पे देखेंगे ये बहुत ज़्यादा उभर गया है। इसका उभरने का मतलब थोड़ा अच्छा नहीं होता है। इसका उभरने का मतलब होता है कि ध्यान बहुत ज़्यादा भटकना। इसका उभरने का मतलब होता है कि सुबह व्यक्ति आलस्य करता है और जो व्यक्ति सुबह आलस्य करता है ना, इसे ठीक नहीं माना जाता है। तो थोड़ा सा जो है सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें। हाँ, इनका सूर्य बहुत ज़्यादा डाउन है और सूर्य के डाउन होने के कारण कहीं ना कहीं ये कितना भी प्रयास कर लें, लेकिन उसमें सफलता इनको ज़्यादा मेहनत करने के बाद मिलेगी। जो ये मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे, उसका जो पूरा श्रेय है, क्रेडिट है, ये थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करने के बाद मिलेगा। इनके अंदर जो अच्छी क्वालिटी है, जो योग्यता है, ये तब आएगी जब ये जो है पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा ध्यान देंगे, इसकी तरफ एकाग्रता बढ़ाएंगे, मन को नहीं भटकाएंगे और धीरे धीरे इनके निमित्त या यही अगर कर सके, जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन भगवान सूर्य को जल्दी उठ के, जब सूर्य उदय हो रहे होंगे, जल चढ़ाएंगे और गायत्री महामंत्र का उनके सामने पाठ करेंगे, चाहे तीन बार करें चाहे ग्यारह बार करें, तो इनका सूर्य अच्छा होगा, पुष्ट होगा और अच्छे परिणाम देंगे। यहाँ पे इनका बुध बहुत अच्छा है।
मानी बोलने चालने के मारे, बारे में बहुत अच्छे हैं ये। मीठी वाणी रहेगी इनकी। किसके सामने क्या बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, कब बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, ये सब इनको आएगा। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। और जीवन में चाहे अच्छा काम करे, चाहे चालाक वाला काम करे, लेकिन योजना बना के करेंगे। और यही चीज़ इनको बड़ी सफलता दिलाएगी। आपका बुद्ध बहुत अच्छा है, तन की सुंदरता भी बहुत अच्छी रहेगी और मन की सुंदरता भी अच्छी रहेगी, वाणी की ताकत भी अच्छी रहेगी। चंद्रमा भी इनका बहुत अच्छा है, देखिएगा कुछ भी हो, ये चंद्रमा इनको बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल कराएगा। मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत आगे ये रहने वाले हैं। इनका कॉन्फिडेंस लेवल, ये झूठ भी बोलेंगे ना, ऐसे कॉन्फिडेंस से बोलेंगे कि वो भी सत्य मानेंगे लोग, ठीक है ना, ये इनका कॉन्फिडेंस लेवल है। और शरीर में अन्य वजह से कोई समस्या हो भी जाए, बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, तो भी चंद्रमा की वजह से इनका मजबूत रहेगा। और चंद्रमा इनका जितना मजबूत रहेगा ना, इनका पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा और शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी धीरे धीरे बढ़िया रहेगा। क्रिएटिविटी बढ़ेगी, ये क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे आगे। और माँ का सुख, माँ होंगी तो माँ का सुख बहुत अच्छा मिलेगा। सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से बहुत दूर रहेंगे ये, और जीवन में महिलाओं का सहयोग मिलता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो निश्चित तौर पे जिस प्रकार से दिख रहा है उस प्रकार से नहीं है, चीज़ें बहुत बेहतरीन है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा इनको गाइडेंस करने की ज़रूरत है। बहुत अव्वल दर्जे की हथेली है। देखा जाए तो मैंने इनकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। बहुत ज़्यादा उपाय नहीं करने, जो उपाय मैंने वीडियो में लिखा है उन उपायों को करवाने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ इनको होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।